हेलो दोस्तों, मैं हूं Raj Yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ ज़रूरी बातों पर जो है डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही शॉर्ट डिस्कशन होगा, बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, तो पूरे वीडियो को जो है लास्ट तक आप लोग जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों के काम के वीडियोज़ बिल्कुल लेटेस्ट टाइम पर अपलोड होते रहते हैं। तो चलिए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं मंडी निरीक्षक उप निरीक्षक की भर्ती की जो रिजल्ट आए हुए हैं उसके बारे में। तो जिन लोगों के भी सिलेक्शन होने वाले हैं, जिन लोग जो है टॉप लिस्ट में आए हुए हैं, उन सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी ओर से। आप लोगों का जो है आ, सिलेक्शन हो जाए, यही हमारी मनोकामना है। तो बस ज़रा सा इंतज़ार है। अब आगे की जो प्रोसेस क्या होगी, काफ़ी सारे जो कमेंट कल आ, आए हुए थे कि आगे की प्रोसेस क्या होगी, किस तरह से जो है सिलेक्शन होगा। तो देखिए जो टॉप टेन में आए हैं उनको सबसे पहले बहुत बहुत बधाई, मंडी निरीक्षक और उप निरीक्षक दोनों में, ठीक है। तो उनका सिलेक्शन तो निश्चित है। बाकी बहुत सारे कैंडिडेट कंफ्यूजन में भी हैं, जो टॉप स्कोर जिनका है काफ़ी अच्छे स्कोर हैं और पदों की संख्या पर वो अंदाज़ लगा रहे हैं उस हिसाब से। तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा। होगा क्या कि अब जो है यहाँ पर व्यापम का काम समाप्त हो जाता है। व्यापम अपना जो रिजल्ट वगैरह घोषित करके सारी चीज़ें हैं, सारे लिस्ट जो हैं विभाग को जो है वो सौंप देता है। तो जो मंडी विभाग जो है, ठीक है, जो आपका सिलेक्शन एक्चुअल में सिलेक्शन लिस्ट वही जारी करेगा। तो थोड़ा सा वेट करना होगा। जिनका भी सिलेक्शन होना है उनको उनको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बाकायदा उनको पत्र भेजा जाएगा, बाई पोस्ट लेटर उनको भेजा जाएगा। फिर उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद आपको सिलेक्शन मिलेगा। तो ज़रा सा वेट कीजिएगा। और इसके बाद जो लोग थोड़े बहुत अंतर से रह जा रहे हैं, कुछ नंबर से रह जा रहे हैं, तो उनको जो है हताश निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपका भी कभी ना कभी ज़रूर होगा किसी ना किसी वैकेंसी में। बिल्कुल अपनी तैयारियां जो है आप लोग कमज़ोर मत कीजिएगा, तैयारियां जो है करते रहिएगा। जो भी वैकेंसीज आती हैं आप लोग भरते रहिए, कहीं ना कहीं आपका भी नाम बिल्कुल लिखा हुआ है, ठीक है। वे ऐसे कैंडिडेट जो है सेलेक्ट हुए हैं जो निरंतर अपने प्रयासों को, निरंतर अपनी तैयारियों को जारी रखे हुए थे, उनका सिलेक्शन अभी जा कर के हुआ है और आपका भी ज़रूर कहीं ना कहीं हो जाएगा। जो जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है वो बिल्कुल निराश ना हो, अभी और भी वैकेंसीज आने वाली हैं, ठीक है। अब आते हैं आगामी वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। तो जो लेटेस्ट यहाँ पर आप लोगों को सुनने में आ रहा होगा, पटवारी भर्ती और छात्रावास भर्ती, ठीक है। तो वैकेंसी आने वाली तो है, बट आएंगी कब, तो ध्यान से सुनिएगा इस बात को। अभी क्या है कि अभी जो है फूड इंस्पेक्टर की वैकेंसीज जो है फिल हो रही हैं, ठीक है, उसके जो फॉर्म जो है फिल हो रहे हैं। तीस तारीख उसका लास्ट डेट है, जैसे कि आपको सबको पता होगा, जिनको नहीं पता होगा और जो भरना चाहते हैं जल्दी से अपना फॉर्म फिलअप कर लेंगे, ठीक है। तो तीस तारीख तक जो है व्यापम का साइट बिजी रहने वाला है। आप सभी को पता है कि अंतिम दिनों में थोड़े से जो है फॉर्म फिल करने वालों की संख्या जो है बढ़ जाती है। काफ़ी लोग जो है अंतिम तिथि को ही ध्यान में रखते हुए अपने फॉर्म को भरने की सोचा होता है कई लोगों ने, ठीक है। तो आप लोग ऐसा मत सोचिएगा, अंतिम तिथि में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। तो सर्वर थोड़ी बिजी होती है, तो लास्ट डेट जो 30 तारीख है उसी के बाद आप लोगों को गुड न्यूज़ देखने को मिल सकती है। और ऐसा जो है विभाग की ओर से कुछ संकेत मिल रहे हैं कि पटवारी की जो भर्ती परीक्षा की जो वैकेंसी है वही पहले आने वाली है। तो आप लोग अपनी तैयारियां बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप लोग ने अभी तक नहीं किया है तो बिल्कुल तैयारियां स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अभी जो है 30 तारीख से पहले वैकेंसी आनी थोड़ी सी मुश्किल लग रही है। 30 तारीख से पहले तो नहीं आएगी, लेकिन 30 तारीख जैसे ही ओवर होगा, ठीक है, उसके बाद हो सकता है एक दो दिन का समय जो करेक्शन के लिए दिया जाता है उस पर साइट बिजी हो सकता है, क्योंकि व्यापम के सर्वर में थोड़ी सी प्रॉब्लम अभी आप, आप लोगों ने देखा कि दो तीन दिन पहले व्यापम का सर्वर थोड़ा सा वो मेंटेनेंस में चला गया था, ठीक है, मेंटेनेंस भी हुआ है आगे की जो परिस्थितियों को देखते हुए, क्योंकि पहले ये देखा गया है कि अंतिम दिनों में और जब वैकेंसी आती है तो व्यापम का साइट थोड़ा सा जो है सर्वर डाउन हो जाता है। अभी हाल ही में जब मंडी कल की डेट पे जब मंडी निरीक्षक का रिजल्ट आउट हुआ तब भी जो है सर्वर थोड़ा सा डाउन चल रहा था। तो इसको देखते हुए जो है अभी तीस तारीख से पहले तो वैकेंसी नहीं आने वाली है, लेकिन 30 तारीख के एक दो दिन बाद छोड़ करके आप लोगों को जो है न्यू वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो अपनी तैयारियां बिल्कुल स्टार्ट कीजिए, बहुत ही जल्द आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। कुछ लोग जो है काफ़ी सारे जो है यहाँ पर नेगेटिव कमेंट भी देखने को मिलते हैं कि वैकेंसी आने वाली है, ये जो है काफ़ी सुनने को मिल रही है बट आ नहीं रही है। देखिए ये हमारा काम होता है आप लोगों को अवगत कराना, जो भी विभाग की ओर से हमें जानकारी मिलती है वो आप तक पहुँचाना हमारा कर्तव्य होता है, और साथ ही आप लोगों को इनकरेज करना ताकि वैकेंसी आने वाली ये सभी को पता होता ज़रूर है। बट लोग क्या है कहीं ना कहीं इस बात को सोच करके वो डल हो जाते हैं कि वैकेंसी अभी आ नहीं रही है। तो जो यही सोचते हैं वैकेंसी नहीं आ रही है, वैकेंसी आने पर वो तैयारियां स्टार्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं वो दूसरे कैंडिडेट से पीछे रह जाते हैं। तो आप लोग बिल्कुल पीछे मत रहिए, अपनी तैयारियाँ एकदम फुल स्पीड में आप लोग करते रहिए, ठीक है, फुल फॉर्म में आप लोग तैयारियाँ करिए। जब भी वैकेंसी आएगी तो आपकी सिलेक्शन आप लोग खुद तय करें। तो यही एक इंपॉर्टेंट खबर थी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, ज़रा भी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर अपने दोस्तों के साथ करते रहिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।